नमस्कार फ्रेंड्स, मैं अभिषेक त्रिपाठी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel content for UPSC and uppcs पे। दोस्तों आज तारीख है 4 सितंबर सन 2022। दोस्तों आज संडे के दिन हम बेसिकली अपना एक नया Indian Express के साथ साइंस एंड टेक के भी आर्टिकल जैसे हम डिस्कस करते चले हैं, आज भी हम डिस्कस करेंगे द हिंदू के। सबसे पहले तो दोस्तों सेशन शुरुआत करने से पहले माफ़ी चाहता हूँ। असल में वो क्या दोस्तों कि आज संडे था, आज पेशेंट का वर्कलोड रहता नहीं है, तो इसी वजह से मैं सोता रह गया। सोते सोते साढ़े नौ बजे उठा, तो थोड़ा सा देरी दिन प्रक्रिया में आज लेट हो गया, तो इसकी वजह से माफ़ी चाहता हूँ कि आज करंट न्यूज़पेपर एनालिसिस लेट में आ रहा है, तो इसके लिए मुझे थोड़ा माफ़ करिएगा। चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए शुरुआत करते हैं अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए। दोस्तों सबसे पहले करंट अफेयर से शुरुआत करेंगे Indian Express के ही। तो दोस्तों ये सबसे पहले मनी लॉन्ड्रिंग के कंटेक्स्ट में कुछ बातें हैं। यहाँ पे आप देखोगे दोस्तों कि ईडी ने, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने किस तरीके से चाइनीज़ लोन ऐप पे शिकंजा कसते हुए पेटीएम और रोजफ्रे और जो कैश फ्री प्रीमाइसिस कंपनीज हैं लोन पे की, लोन की, इनको जो है चाइनीज़ ऐप पे शिकंजा कसते हुए 17 करोड़ रुपए सीज किए हैं और साथ ही इनको जो है बैन करने की पूरी प्रतिक्रिया चल रही है। अब दोस्तों थोड़ा सा इसके कंटेक्स्ट में जो ज़रूरी बात है, आप देखोगे कि किस तरीके से ये चाइनीज़ ऐप इंडिया में जालसाजी अपना कर रही थी, किस तरीके से इनका रैकेट चल रहा था। इस रैकेट के तहत आप देखोगे दोस्तों कि आपने बहुत से ऐप देखे होंगे चाइनीज़ के, जैसे गूगल पे पे रोज़ पे वगैरह आपने देखा होगा, अक्सर एड्स वगैरह आते रहते हैं कि on emergency don't take tension, आपको जो है मैसेज वगैरह भी आता रहता होगा कि पंद्रह बीस हज़ार रुपये का लोन आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों ये उसी के कंटेक्स्ट में बातें हैं कि देखोगे किस तरीके से ये चाइनीज़ कंपनियां थी इंडिया में अपना नेटवर्क करा रही थी। करती क्या थी कि ये किसी इंडियन कॉर्पोरेट कंपनी को हायर करती और साथ ही कुछ चार्टेड अकाउंटेंट्स को हायर करती और वो इंडिया में उनके बिहाफ पे नेटवर्क करते, नेटवर्क चलाते। बाद में धीरे धीरे क्या होता कि जो लोन पास होता धीरे धीरे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन इस कॉर्पोरेट फंड्स में डिवाइड हो जाता। तो कहने का यही मतलब है कि एक पार्टनरशिप के चलते ये चाइनीज़ कंपनियां जो हैं इंडिया के साथ कॉर्पोरेट सेक्टर से पार्टनरशिप करें, पार्टनरशिप करने के बाद ग्राहक के जो है पर्सनल डिटेल्स की जानकारी ले लें, personal details in the sense Aadhaar card, PAN card, उसके तहत ये जो है पैन कार्ड के दम पे, पैन कार्ड को कोलेट्रल मान के ये लोन पास कर दें। तो ये दोस्तों यहीं पे यहाँ पे अभी तक न्यूज़ थी। अब देखते हैं और जो बड़ी न्यूज़ आएगी इसके कंटेक्स्ट में तो वो आगे डिस्कस करेंगे। जो यहाँ पे ज़रूरी था, जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने बता दिया। अब चलिए आगे की न्यूज़ देखते हैं। ये दोस्तों छोटा सा एक है आर्टिकल, इसमें आप देखोगे कि नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको एक चीज़ मिलेगी। इन द सेंस आप देखोगे कि आपको याद होगा, अगर नहीं याद होगा तो मैं बता देता हूँ कि सन 2016 में यहाँ पे क्या है कि अखिलेश यादव जब यूपी के तत्कालीन मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो उन्होंने जो है प्रस्ताव रखा था कि कुछ ओबीसी कैटेगरीज की जातियों को शेड्यूल कास्ट में लाने के लिए उन्होंने प्रस्ताव रखा था। तो फिर बाद में आप देखोगे कि उनकी सरकार जाने के बाद 2019 में बीजेपी गवर्नमेंट ने भी उसके ऊपर प्रस्ताव नोटिफिकेशन जारी किया। तब ये मामला जब कोर्ट में गया तो कोर्ट ने जो है इसके ऊपर कुछ बातें कही हैं, मतलब ये जो गवर्नमेंट का एक्शन है इसको उन्होंने अनकॉन्स्टिट्यूशनल बता दिया। अनकॉन्स्टिट्यूशनल इन द सेंस समझने की कोशिश करिए दोस्तों। यहाँ पे जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बताता हूँ। देखोगे दोस्तों यहाँ पे लिखा है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, the article 341 says that the any change to the list of the scheduled caste specified in the president order can only made by the parliament of the law. तो वही वाली बात है दोस्तों कि किसी भी कास्ट को आप उसके सोशल बेनिफिट के लिए, इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए अगर आप उसको जैसे मान लीजिए ओबीसी से लाते हो शेड्यूल कास्ट में, या इस चीज़ को किस लिए मतलब कास्ट के कास्ट के लॉ को अगर आप इंटैक्ट करते हो तो ऐसा नहीं कि आप ऑफिशियल नोटिस दे दोगे तो हो जाएगा। इसके लिए पहले आपको पार्लियामेंट में लॉ बनाना पड़ेगा। अगर प्रेसिडेंट उस पर ग्रांट देता है तब आर्टिकल 341 के तहत ही वो ऑफिशियल माना जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ कास्टेज हैं आपके स्क्रीन पे दिख रहे हो, शेड्यूल कास्ट की जो कैटेगरीज हैं, आप चाहो तो पॉज करके इनको पढ़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो अब चलिए आगे की न्यूज़ देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे इकोनॉमी के कंटेक्स्ट में दो तीन न्यूज़ लगातार डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों एक न्यूज़ है, यहाँ पे आप देखोगे कि what alternative payment options on the Google mean for the app maker. दोस्तों आप देखोगे कि करंट टाइम में क्या है कि थोड़ा सा आईटी सेक्टर ने गूगल की तरफ एक थोड़ा सा मतलब इन्फोर्समेंट लॉ की तरफ, enforcement law in the sense मतलब समझने की कोशिश करिए कि थोड़ा सा लॉ इंप्लीमेंटेशन के तहत एक टसल चल रही है। टसल इन द सेंस समझने की कोशिश करो दोस्तों कि आप देखोगे कि अभी तक क्या है कि जैसे गूगल पे मान लीजिए जो नॉन गेमिंग ऐप है, non gaming in the app समझने की कोशिश करिए दोस्तों कि जैसे मान लीजिए कोई गेमिंग ऐप है और नॉन गेमिंग ऐप में जैसे मान लीजिए कोई मैट्रिमोनल साइट हो गई, शादी की कोई साइट हो गई, आप देखोगे कि और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो नॉन गेमिंग में आती हैं जिसका गेम से कोई वास्ता नहीं है, तो उसकी पेमेंट को लेकर यहाँ पे बातें चली। पेमेंट इन द सेंस समझने की कोशिश करिए। अभी तक क्या है दोस्तों कि आप देखोगे कि एप्पल और गूगल पे पे आप कोई भी गेमिंग ऐप करते हो तो आपको सिर्फ जो पेमेंट पार्टनरशिप मिलेगी वो गूगल की ही मिलेगी, आप और कोई पार्टनरशिप के तहत नहीं कर सकते हो। नतीजा क्या होता है कि आप जब किसी भी गेम का बिल ट्रांजैक्शन पे करते हो तो पंद्रह तीस परसेंट पहले जो है कमीशन चार्ज गूगल पे लेता था अपना। तो फिर धीरे धीरे देखोगे कि जब इसके ऊपर शिकंजा कसते, शिकंजा क्या मतलब लोगों ने नाराजगी जगाई, आपत्तिजनक जताया, तब गूगल ने इस चीज़ को कम किया, गूगल ने जो है उसको पंद्रह परसेंट लाया। फिर बाद में आप देखोगे धीरे धीरे दोस्तों अब यहाँ पे मामला क्या तुल पकड़ रहा है कि अब अपने इंडिया का सबसे बड़ा कंसर्न ये है, कंसर्न इन द सेंस समझने की कोशिश करिए कि हम वैरायटी ऑफ पेमेंट गेटवे लाना चाहते हैं। वैरायटी ऑफ पेमेंट गेटवे लाने से क्या होगा दोस्तों कि ये जो कमीशन चार्ज है ना, जो कमीशन ट्रांजैक्शन है, ये थोड़ा और रिड्यूस हो जाएगा। मतलब इन द सेंस समझने की कोशिश करिए कि तीस से पंद्रह परसेंट आया और इसको पूरी कोशिश है कि चार परसेंट तक लाने की बात की जाए। तो इसी के कंटेक्स्ट में देखोगे दोस्तों कि अपने इंडिया में क्या चल रहा है कि थोड़ा सा जो आईटी मिनिस्ट्री के पास जो अपने इंडिया के लोग गए, इन द सेंस समझने की कोशिश करिए। यहाँ पे देखिए मैं कुछ बातें लिखी आपको बताता हूँ कि देखोगे prominent Indian internet entrepreneur includes like the Paytm Vijay Shekhar Sharma and Bharat Matrimony Battery Bharat Matrimony's Murugal Janakiraman raised concerns about this system with the IT ministry. As a result pressure, Google said it would defer the enforcement of its rule in India until the 2022 later extend to the October 2022. तो वही वाली बात है दोस्तों की अदर पेमेंट गेटवे लाने की बात की जा रही है। अभी तक क्या था कि गूगल के ही पेमेंट हुआ करते थे, रोजपे वगैरह आपने देखा है ना, जैसे मान लीजिए आप कोई पेमेंट गेटवे करते हो तो गूगल का ही आपको ज़्यादातर मिलता है, तो अपना अलग पेमेंट गेट। अच्छा देखिए दोस्तों, ये समझने की कोशिश करिए कि आपने जैसे स्पॉटिफाई वगैरह सुने, स्पॉटिफाई वगैरह जो म्यूजिक कंपनी है जो गाने सुनते हो, तो स्पॉटिफाई ने तो थोड़ा सा डिटेल में इस चीज़ को मैं यहाँ पे बताता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा हुआ है कि Spotify, a developer that had been particularly vocal against the Google and Apple handling of the payment method on in-app purchase. With the latest move, pilot has been extended Non gaming developers in India and four market Australia, Indonesia, Japan and European के एरियाज। तो वही वाली बात है दोस्तों कि आप देखोगे कि इंडिया में जो स्पॉटिफाई म्यूजिक कंपनी थी ना, आप देखते हो कि स्पॉटिफाई बेसिकली म्यूजिक से ही रिलेटेड है, तो उसने इस चीज़ पे सबसे पहले कंसर्न जताया। कंसर्न इन द सेंस, देखिए दोस्तों बात सही है, अगर आप मान लीजिए किसी भी चीज़ का सब्सक्रिप्शन लेते हो, इन द सेंस समझने की कोशिश करिए, आपने जैसे मान लीजिए कोई भी एक एग्जाम्पल में, जैसे मान लीजिए अब यहाँ मैं किसी का पेड प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मत सोचिएगा कि मैं पेड प्रमोशन के थ्रू उन सारी चीज़ों का नाम ले रहा हूँ। आप जैसे मान लीजिए कि एग्जांपल में कुकू ऐप हम डाउनलोड करते हो, ऑडियो बुक की जो वेबसाइट ऐप है, आप उस पर डाउनलोड करते हो तो आप देखोगे कि उस पर जैसे मान लीजिए जो उसका मंथली सब्सक्रिप्शन चार्ज होगा दो सौ, तीन सौ, चार सौ, जितना भी है दोस्तों मुझे नहीं पता, आप सब्सक्रिप्शन जब उसका लेते हो तो आप देखोगे कि उसमें जो पेमेंट गेटवे आपको मिलेगा वो गूगल का ही मिलेगा। तो अब गूगल का मिलेगा तो जाहिर सी बात है कि थोड़ा सा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा हो गया। ज़्यादा इन द सेंस समझने की कोशिश करिए कि वो 200 का सब्सक्रिप्शन उस पर 25-30% जो है कमीशन चार्ज गूगल ने ले लिया आपके अकाउंट में पैसा पहुंचवाने के लिए। तो अब जाहिर सी बात है ये सब्सक्रिप्शन चार्ज बढ़ गया, तो इस पर थोड़ी सी नाराजगी जताई गई। अब क्या है कि लोगों का माइंडसेट अलग है कि इसका सब्सक्रिप्शन वैल्यू ज़्यादा है, तो इसी को लेकर यहाँ पे कुछ बातें कि अगर और भी पेमेंट गेटवे आ जाएगा तो थोड़ा सा जो है रिलैक्सेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा दोस्तों ज़रूरी बात थी, इसलिए मैंने होलिस्टिक डिटेल में कवर कर दिया। अब आगे की न्यूज़ देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे एक न्यूज़ है, बेसिकली क्या है दोस्तों कि फॉर्मल और informal employment music sector में बेसिकली इंडस्ट्रीज़ में, म्यूजिक इंडस्ट्रीज़ में आप देखोगे कि दो टाइप्स के लोग होते हैं, एक फॉर्मल एक इनफॉर्मल। फॉर्मल समझने की कोशिश करिए दोस्तों, जो बेसिकली जैसे मान लीजिए स्टूडियो वगैरह में अपना काम करते हैं तो वो फॉर्मलाइज्ड होंगे। फॉर्मलाइज्ड इन द सेंस आपको समझाऊं कि जैसे स्टूडियो में जो अपना रिकॉर्ड करते हैं, ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं, किसी म्यूजिक कंपनी के लिए काम करते हैं, जैसे टी सीरीज हो गया, बड़ी बड़ी कोई कंपनीज के लिए काम करते हैं, तो फॉर्मल सेक्टर में आते हैं। और आप देखोगे दोस्तों इनफॉर्मल सेक्टर बेसिकली वो सेक्टर होता है जैसे मान लीजिए आप देखोगे कि कोई डीजे, डीजे है, प्राइवेट डीजे कंपनी है, कंपनी क्या मतलब बेसिकली कोई डीजे बैंड है, डीजे ग्रुप है, तो उसमें आप देखोगे तरह तरह के लोग हैं, तरह तरह के लोग इन द सेंस समझने की कोशिश करिए, कोई डीजे ऑपरेटर होगा, कोई मशीन ऑपरेटर होगा, कोई ड्रम ऑपरेटर होगा, तो बेसिकली उनका खुद का बैंड है। तो उसी के कंटेक्स्ट में यहाँ पे बातें लिखी हैं दोस्तों कि थोड़ा सा उनके सोशल एक्सप्लॉयटेशन को है, social exploitation in the sense समझने की कोशिश करिए कि आप देखोगे कि यहाँ पे क्या है दोस्तों, एक डेटा है, डेटा बेसिकली देने वाला कौन है दोस्तों, आईसीआरई। तो देखिए दोस्तों ये थोड़ा प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो आईसीआरई का पहले तो फुल फॉर्म क्या होता है ये देख लीजिए। आईसीआरई का फुल फॉर्म है बेसिकली दोस्तों Indian Council of Research and International Economic Relations. ठीक है दोस्तों, तो कंफ्यूजन मत होइएगा, ध्यान दीजिएगा, यही सारी चीजें हैं। यूपीपीसीएस में तो ऐसे प्रीलिम्स बनते ही हैं, आपको तो पता ही है। आप देखोगे दोस्तों कि आईसीआरई की एक रिपोर्ट के मुताबिक जो अपने इंडिया में जो इनफॉर्मल है, जो इनफॉर्मल म्यूजिक, म्यूजिक इंडस्ट्री में जो है काम कर रहे हैं, उनके जो न्यूनतम वेतन है, जो मिनिमम वेजेस है ना, वो अनस्किल्ड वर्कर से भी कम है। Unskilled worker in the sense समझने की कोशिश करिए कि एक अनस्किल्ड वर्कर की अगर कह सकते हो कि एवरेज इनकम उनतीस हजार है, तो उसी के मुकाबले साउंड इंजीनियर की अट्ठाईस हजार, डिस्क जॉकी की सत्ताईस हजार, ब्रास बैंड की उन्नीस हजार, इंस्ट्रूमेंट मैन्युफैक्चर की बारह हजार पाँच सौ, तो ये इन कंपैरिजन में काफी लो है। तो इसी के कंटेक्स्ट में देखिए दोस्तों बातें, अब यहाँ पे जो मसाला है एग्जाम का वो मैं आपको बताता हूं। अब इसके पीछे की कहानी जितनी थी जरूरी वो मैंने बता दी। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जो मामले की बात है, यहाँ पे देखिएगा लिखा है despite is the large size and the estimated average monthly income of different sub groups within the informal music industry is lower than the middle salary of the unskilled worker. तो वही वाली बात है दोस्तों जो मैंने बता दिया कि किस तरीके से एवरेज मंथली इनकम जो है इनफॉर्मल म्यूजिक इंडस्ट्रीज के लोगों की कम है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा है कि minimum wages act, according to minimum wages act 1948। अब देखिए दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है, अब इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे। यहाँ मैंने आपके लिए सहूलियत के लिए नोट्स बना दिया, आप इसको थोड़ा स्क्रीन को पॉज करके दोस्तों पढ़िएगा, बाकी जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे दोस्तों देखोगे कि क्या लिखा है कि मिनिमम वेजेस एक्ट क्या कहता है कि कोई भी एम्प्लॉय अगर हायर किया जाता है किसी भी काम के लिए, तो आप देखोगे चाहे वो स्किल्ड हो चाहे वो अनस्किल्ड हो, तो शेड्यूल पेज 6 के तहत एम्प्लॉयमेंट की मिनिमम वेजेस उसकी फिक्स होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई दायरा मान के चलिए उसकी मजबूरी है, उसको काम नहीं मिल रहा तो पाँच सौ रुपए का काम आके दो सौ रुपए में करके चला जाएगा। तो एक मिनिमम वेजेस जो एक्ट है ना वो निर्धारित के तहत ही उसको काम देना चाहिए, ये लॉ कहता है। तो अब दोस्तों यही पे कुछ बातें। अब थोड़ा सा दोस्तों देखिए कुछ जरूरी और भी बातें हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इन द सेंस समझने की कोशिश करिए दोस्तों। The estimate for the informal music industry indicate a need for the policy intervention with the respect to improve livelihood opportunities for the sectors, providing social security to the vulnerable groups and nurturing its overall growth prospective, said the report which was commissioned by the Indian music industry. तो देखिए दोस्तों इंडियन म्यूजिक इंडस्ट्री की कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक ये है कि जो इनफॉर्मल सेक्टर्स के जो लोग हैं काम कर रहे हैं, अभी भी इनका लाइवलीहुड और सोशल स्ट्रक्चर जो सोशल सिक्योरिटी है वो इन कंपेरिजन फॉर्मल के मुकाबले अनस्किल्ड मुकाबले उतना भी बढ़िया नहीं है। तो इसके तहत क्या है कि गवर्नमेंट को थोड़ी सी कुछ पॉलिसीज लाना पड़ेगा, कुछ काम करना पड़ेगा। मतलब एक समझने की बात कोशिश करिए दोस्तों, मैं आपको समझाता हूँ कि आज के समय में कोई भी फिल्म इंडस्ट्री फ्लरिश करती है ना तो अपने गानों के दम पे फ्लरिश करती है। तो म्यूजिक इंडस्ट्री ने किस तरीके से कह सकते हो कि फिल्म इंडस्ट्री को बून किया है, तो वही कारण है कि ये जो म्यूजिशियन है आज इनकी लाइफ कैसे है, कैसे एक्सप्लॉइट हो रही है, उस हिसाब से जो काम कर रहे हैं उनका मेहनताना नहीं मिल रहा है। तो वही यहाँ पे बात थी दोस्तों जो यहाँ पे जरूरी था, अब वो मैं बता दिया। आप देखिए दोस्तों यहाँ पे दो चीजें हैं प्रीसियस के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा है the Indian Performing Rights Society IRPS and Phonographic Performance Limited are leading और the organisation that govern the commercial use of music in India. तो वही वाली बात है दोस्तों कि आईआरपीएस और पीपीएल एक लीडिंग ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो किसी भी म्यूजिक का कॉमर्शियल यूज करने के लिए कह सकते हो कि रेगुलेटर होते हैं जो गवर्न करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जो यहाँ पे जरूरी था एग्जाम का मसाला था वो मैं जितना डिटेल में हो सकता था दोस्तों बता दिया। ठीक है, अब दोस्तों द हिंदू पे चलेंगे। ठीक है दोस्तों, अब ज्यादा समय न लेते हुए चलिए वहां चलते हैं।
तो यहाँ पे द हिंदू मुझे ये काम की न्यूज़ लगी। ये दोस्तों बेसिकली फर्टिलाइजर से रिलेटेड है। फर्टिलाइजर इन द सेंस समझने की कोशिश करिए दोस्तों कि अभी आप देखोगे कि अपने इंडिया में क्या होता था कि हम बेसिकली जब खेती करते थे तो हमें यूरिया की जो ज़रूरत पड़ती थी वो दो टाइम पड़ती थी। दो टाइम इन द सेंस समझने की कोशिश करिए कि एक उसकी बुआई के टाइम जब बीज उपजाना हो, और दूसरे टाइम जब वो पैदा हो जाता था, बीज जब बाहर आ जाता था, स्प्राउट हो जाता था, तब दोबारा हमको ज़रूरत पड़ती थी ताकि उसमें नाइट्रो, पहला तो ज़रूरत पड़ती थी उसको बोने के लिए, मिट्टी में डालने के लिए, तब हम यूरिया देते थे। किस लिए देते थे? ताकि नाइट्रोजन इनरिचमेंट हो। उसके बाद आप देखेंगे जब उसमें स्प्राउटिंग होने लगती थी, फ्लरिशिंग होने लगती थी, फिर उसके बाद हम सेकंड टाइम यूरिया देते थे। ये दो टाइम का यूरिया पड़ता था। ठीक है दोस्तों, अब क्या है कि इसके बदले हम देखेंगे कि Indian farmer and fertiliser cooperative Indian farmer and fertilisers cooperative ने एक नई चीज़ ईजाद की है। उस ईजाद को बेसिकली कहा जाता है दोस्तों नैनो यूरिया। ये नैनो यूरिया क्या है बेसिकली आप देखोगे दोस्तों कि एक सेल्फ सफिशिएंट, सफिशिएंट यूरिया बनाने की कोशिश की गई है। इस सेल्फ सफिशिएंट यूरिया के बारे में बेसिकली आप देखोगे किसमें क्या है ना दोस्तों कि it is a type of liquid जिसमें क्या है कि यूरिया के नैनो पार्टिकल्स हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स की तरह है। आप देखोगे दोस्तों कि ये एक बेहतर विकल्प माना जा रहा है। बेहतर विकल्प इन द सेंस कि अभी जो हम दो टाइम यूज़ करते हैं इससे क्या है ना कि क्रॉप की कॉस्ट बढ़ जाती है। तो अगर इस नैनो यूरिया पे बेसिकली क्या है दोस्तों कि गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट बेसिकली अभी क्या है ना दोस्तों कि देखिए इस पर ट्रायल्स चल रहे हैं। ट्रायल इन द सेंस समझने की कोशिश करिए कि होता क्या है कि मान लीजिए कोई भी हम फर्टिलाइजर जैसे ईजाद करते हैं ना, नए फर्टिलाइजर को जब हमको लाना होता है, जब chemical fertiliser industry, ministry of health and chemical fertiliser जब उसको लाती है मिनिस्ट्री, तो होता क्या है कि उसका पहले इंटरनल असेसमेंट होता है। तो उसका इंटरनल असेसमेंट फर्टिलाइजर का तीन सीजन का होता है। लेकिन जो यहाँ पे हो रहा है, ये देखिए इसके बैकग्राउंड की मैं बात बता रहा हूँ, जो यहाँ पे नैनो यूरिया है इसका आप देखोगे कि नैनो, नैनो यूरिया का जो इंटरनल असेसमेंट है वो बेसिकली दो में है। तो इसी के कंटेक्स्ट में ये बात है आप दोस्तों कि अब करंट टाइम में क्या है कि ministry of health and chemical and fertiliser, आप देखोगे कि इन्होंने क्लेम किया है कि 2025 तक इंडिया की जो डोमेस्टिक मार्केट है ना यूरिया प्रोडक्शन की, वो nano urea basically self sufficient हमको बना देगा। यही कारण है कि आज जो 90 लाख टन हम बेसिकली इंपोर्ट करते हैं ना यूरिया, ये कुछ हद तक कह सकते हो कि कंपनी का चालीस हजार करोड़ रुपए कह सकते हो कि बचा सकता है। तो यही सब था दोस्तों। तो अब उम्मीद करता हूँ रोज़ की तरह आज भी कहीं मेरी बात आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना, लाइक करना। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। और हाँ दोस्तों, कोई अगर ऐसा हो आर्टिकल या कोई भी ऐसी चीज़ हो जो मैंने छोड़ दी हो, जो आप चाहते हो कि मैं डिस्कस करूं, तो प्लीज़ उस पर कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। मैं पक्का सुबह तक, कल सुबह तक उस पर ज़रूर वीडियो अपलोड कर दूंगा। ठीक है दोस्तों।